Prasar Bharati अभिलेखागार की प्रस्तुति सदाबहार सुनहरे दौर का अनमोल खजाना।
पंडित जी, मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगी कि जैसे छोटा गंधर्व जी के बारे में आपने अभी बताया, उनकी शागिर्दी भी आपने की, उनके शिष्य रह चुके हैं आप। कितने साल आपने छोटा गंधर्व जी के पास सीखा?
अभी लास्ट ईयर तो वो गए, तब तक जब भी जब भी आते हैं उसके बीच जब भी जब भी आते हैं तभी।
मतलब आठ दस साल का आपका अच्छा। और रातंजनकर और गिंडे साहब के साथ आपका कैसा सहयोग रहा, या उनसे कुछ आपने इंस्पिरेशन ली या उनकी गायकी का असर?
हाँ, ये भी लोग हमारे गुरुस्थानी हैं। हम भी गिंडे साहब, एस आर भट्ट साहब, अन्ना साहब रातंजनकर को हम भी गुरुस्थानी।
अच्छा, उनकी गायकी। जी।
Really they are a consultant. अभी गिंडे साहब भी कि गवैयों के गवई, आचार्य जिसको बोलते हैं।
अच्छा, तो उनसे, उनकी गायकी से भी आप बहुत प्रभावित थे। गायकी से उनकी जो विद्या है, विद्या, विद्या से आप बहुत प्रभावित रहे।
हाँ, विद्या, हाँ,
तो उनसे
स्वयं अन्ना साहब भी बहुत अच्छे रचनाकार थे।
रचनाकार थे।
उनकी रचनाएं आप गाते हैं?
उनका भी हमारा सहयोग भी ऐसा आया।
अ,
देखिए, पच्चीस तीस साल के पहले ऐसे समझो,
जी।
हमको लखनऊ जाने का एक मौका आ गया था।
अच्छा।
गणपति फेस्टिवल था और ऐसे चेन बुकिंग के लिए हम गए थे गणपति फेस्टिवल, अपने प्राइवेट प्रोग्राम के गणपति फेस्टिवल में, कानपुर, लखनऊ,
जी। जी।
अच्छा, वो चेन बुकिंग गणपति फेस्टिवल की प्राइवेट चेन बुकिंग थी।
गणपति फेस्टिवल में। और
अच्छा।
अच्छा,
वो भी हमारा लंबा दौरा, कभी बम्बई से बाहर ही गए नहीं था तीस साल इतना।
<laughs> अच्छा, तब तक। जी।
तो बनारस, लखनऊ, कानपुर ऐसे गए थे। तो लखनऊ भी हम ठहरे थे
जी।
और वो गणपति फेस्टिवल का प्रोग्राम भी हुआ, मतलब कानपुर का ही हुआ। और बीच में पंद्रह दिन बाकी थे, पंद्रह बीस दिन, क्योंकि उसके बाद गणपति फेस्टिवल के बाद I think वो गोकुलाष्टमी का जो जन्मदिन आता है तभी भातखंडे एनिवर्सरी होता है।
जी। जी, जन्माष्टमी, जन्माष्टमी के दिन।
गोकुल अष्टमी।
जी।
तो मेरे को मालूम नहीं कि इतने अन्ना साहब मेरे ऊपर। तो वो हमारे लखनऊ और कानपुर का प्रोग्राम हो गया, सब प्रोग्राम के लिए वो आए थे।
आपके अच्छा।
तो मेरे को बोले, यशवंता क्या प्रोग्राम है अभी? मैं बोला हमारा तो कुछ प्रोग्राम नहीं, अभी वापस जा, जाने का प्रोग्राम है। नहीं नहीं बोले, और पंद्रह दिन ठहरो,
अच्छा।
पंद्रह दिन ठहरो और ये भातखंडे एनिवर्सरी में आपको गवाने का है। तो उसने सोच लिया कि भाई पंद्रह दिन हम बोलते तो मैं ऐसे सामने खड़ा रहा। हाँ समझ गया मैं कहाँ रहने का <laughs> ये आप सोच रहे हैं।
हम्म। अच्छा। जी, हाँ।
तो तुम्हारा जो सब बिस्तार बिस्तारा लेके ये भातखंडे एनिवर्सरी में आओ। अभी तीस साल के बाद हमको ऐसे डर लगा कि इतने बड़े हमारे उम्र के हिसाब से भी अभी पंद्रह दिन उनके पास कैसा रहूं। वो कॉलेज में ही ठहरे थे, हाँ मॉरिस कॉलेज में।
भातखंडे कॉलेज ऑफ Music में, हाँ जी।
लेकिन मैं बोला कि अभी वो बोलते कि बस पंद्रह बीस दिन है बाकी, हमारे यहाँ रहने का, खाना पीने का, ठीक है रहेंगे। तो ये पंद्रह दिन में टाइम तो अच्छा गया मेरा।
जी।
एक दो तीन ट्यूशन भी किया मैंने। ट्यूशन क्या मैंने, रोहिणी भाटे की एक बहन थी वहाँ,
अच्छा, लखनऊ में उस अच्छा, तो उनको सिखाया आपने।
हाँ उनको भी सिखाया,
लेकिन इस दौरान रातंजनकर जी से आपको कुछ सीखने को मिला या उनकी कुछ बंदिशें सीखने का मौका मिला आपको?
सुनने को मिला। हाँ वैसे हाँ, और अन्ना साहब ने मेरे लिए ये बात देखी है, वो मेरे ऊपर बहुत खुश हो गए।
सुनने को मिला। अच्छा, बहुत अच्छी बात है।
अरे बोले यशवंत तुम्हारी गले की गौच क्या है? वो बोलते इसका लफ्ज़ है गौच, जैसे नीचे वैसे ऊपर तक है।
हुँ।
अच्छा तुम्हारा गाना मेरे को पसंद है।
बहुत सराहा आपके गायकी को उन्होंने।
हम्म।
बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़े बहुत बड़े वो कलाकार थे।
हाँ तो ये लोगों का सर्टिफिकेट मिल गया बस,
गुणीजनों का सर्टिफिकेट मिलना ये बहुत बड़ी बात है।
बस और क्या चाहिए। तो पंद्रह दिन ठहरे। वो एनिवर्सरी अपना भातखंडे एनिवर्सरी आप रविंद्र थिएटर में थी। सिद्धेश्वरी देवी, बिरजू महाराज, हफीज़ अहमद, वीजी जोग,
वाह! बहुत नामी लोग थे सब।
हाँ बस वो कॉन्फ्रेंस में गाना बहुत अच्छा हुआ। इसका प्रूफ भी हम दे सकते हैं कि अन्ना साहब के बारे में एक गिंडे साहब ने बहुत बड़ा किताब लिखा है, रातंजन का स्मृति ग्रंथ।
अच्छा। अच्छा, वो गिंडे साहब ने खुद लिखा है।
हाँ खुद ने, अभी दो पाँच छः साल के पहले।
जी।
तो वहाँ फोटो है, वो भी लोग देख सकेंगे, वो किताब में है कि बिरजू महाराज जी, सिद्धेश्वरी, हफीज़ अहमद और हम ये सब लोगों का ये कॉलेज में ही फ़ोटो खींचा है।
अच्छा। अच्छा। सभी। वाह! अच्छा।
बात छोड़ो कि हमको गवा नहीं दिया, दो तीन प्राइवेट प्रोग्राम कर दिया,
वाह! मतलब इतनी आपकी आप इतना इतना गाना पसंद था आपका।
हाँ कदर किया, यह हमारा भाई बस और क्या चाहिए। रातंजनकर के लोगों ने हमको, अरे तुम्हारा गाना बहुत अच्छा लगता है मेरे को, दो तीन जगह गवा या रेडियो का प्रोग्राम उसने गया, रेडियो में गए और बोले कि एक रिकॉर्डिंग कर लो, अच्छा गाना रिकॉर्ड करो ज़रा।
बहुत बड़ी बात है ये तो आपके लिए बहुत।
वो भी रिकॉर्डिंग हुआ। जब मैं प्रोग्राम भी अच्छा हुआ, दूसरे तीसरे दिन याद है मेरे को, इसीलिए बोलता हूँ कि जोग और हफीज़ अहमद खां साहब को बोले कि अरे इनको अभी मुंबई तक छोड़ो, हाँ और बोले कि यशवंत कितना देने का आपको? मैं बोला क्या ना सब कितना दे, कुछ भी करो, क्या आपने गवाया बस, वो बात छोड़ो। तो कदर भी किया, जो रियल थे उसकी कदर किया।
बहुत कदरदान भी थे। वाह!
ऑडिशन के बारे में भी हम बोल सकते हैं, जब भी लोगों का ऑडिशन हुआ था कलाकारों का, तभी अन्ना साहब ऐसे वो पूछते वैसे पूछते, ऐसे लोगों ने एक उठाया था। लेकिन मैं सच बोलता हूँ, मेरे को कुछ बुरा अनुभव आया नहीं।
बड़े स्ट्रिक्ट। हुँ, हुँ। स्ट्रिक्ट।
जो रियल है उसको रियल जज किया उसने। लोग बोलते कि क्या रे आप गए थे ऑडिशन देने के लिए, आपको कुछ उल्टा सुल्टा हो गया क्या? कुछ नहीं बोला। पौन घंटा गाया, thank you बोले, क्लासिफिकेशन हो गया। बाद में बोले कि कुछ नहीं, क्या है, सब आईने के माफक है गाना, स्वच्छ बस।
वाह! मतलब जो
अच्छा, तभी से मेरे को गिंडे साहब भट्ट साहब की जान पहचान है। और बात भी ऐसी है कि तीन साल पहले ये भी हम कृतज्ञतापूर्वक बोलना चाहिए मेरे को कि अन्ना साहब रातंजनकर की तभी से रातंजनकर फाउंडेशन है उनका, वो हर साल चौदह फरवरी तारीख फिक्स है, तो 97 में उनके सब शिष्यों ने रातंजनकर फाउंडेशन के तरफ से मेरे को पुरस्कार पच्चीस हज़ार का दे दिया है।
वाह! ये तो बहुत ही सम्मान की बात है आपके लिए तो। बहुत ही और मतलब किसी भी कलाकार के लिए किसी भी कलाकार
कि इस साल कॉन्फ्रेंस या कुछ नहीं करने का, ऐसे जो रातंजनकर के विचारधारा से जो एक कलाकार है उसको ही देने का, मेरे को मालूम नहीं, ये सब उनके जो स्टूडेंट है उसने आपस में सोच लिया और बोले इस साल आपका गाना और ये पुरस्कार प्रदान, ये माटुंगा कर्नाटक में ही हुआ था।
बहुत सम्मान की बात।
मतलब ऐसे नहीं कि हम भी गिंडे साहब को मानते थे, ऐसे डायरेक्ट सीखने को मिला नहीं, लेकिन हम पहले ही बोला कि जिसके ऊपर भक्ति रहती है, प्रेम जहाँ रहती है तो ऑटोमेटिक।
श्रद्धा भक्ति होती है।
और एक नकल करने का हमको एक आर्ट है।
<laughs> लेकिन वो नकल भी कितनी असल है।
हाँ
तो अन्ना साहब के कुछ बंदिशें उनके ढंग से गाते हैं क्या आप अन्ना साहब के?
है, है अन्ना साहब की
कौन से राग में है? हमीर की, अच्छा।
हमीर की है। रे ना रे रे ने ने ना रे त न ना रे न न रे ना रे रे न दे दे ना रे।
वाह, वाह! वाह, वाह!
न न न नो। रे त ना रे न न रे त न न ना रे न न ना रे न न र न न ना रे न न ना रे न न नु ना।
वाह वाह! वाह वाह! क्या बात!
री द रे न ना रे री द न न ना रे न न ना रे न न न नो री द न ना रे
वाह वाह!
री द र न न रे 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 रे।
क्या बात है! वाह वाह!
मन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन मोहन ब्रिज राज दुलारो हंस हंस कर के रस बतिया हमसे नेहा लगाए गयो रे आले मन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन दुलारो मन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन मोहन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन मोहन।
वाह वाह! वाह वाह! वाह वाह! वाह वाह! वाह वाह!
गलन पड़त सखी घड़ी घड़ी पल पल गलन पड़त सखी घड़ी घड़ी पल पल हरल बिना नित जिय रादर से दरस बिना नित जिय रादर से ऐसी लगी लगन
वाह वाह!
मन मोहन ब्रिजराज दुलारो मन मोहन।
क्या बात है! वाह वाह!
आज मन मोहन मन मोहन ब्रिज राज दुलारो राज दुलारो हो मन मोहन ब्रिज रा हे ब्रिज रा ब्रिज राज
वाह वाह! वाह वाह!
दुलारो मन आज मन मन मोहन ब्रिज राज दुलारो हर कर के रस बतिया हम तो नेहाल गाय गयो रे हो मन मोहन ब्रिज राज दुलारो मन मोहन ब्रिज राज ब्रिज राज हो ब्रिज राज।
वाह वाह! वाह, वाह! वाह, वाह! क्या बात! वाह! पंडित जी, आप Gwalior, Agra, ये दोनों घराने का गाना इतने मास्टरी के साथ आपने इसको हासिल किया है। लेकिन ये दोनों घराने जो हैं वो लय प्रधान घराने हैं, स्वर प्रधान के साथ-साथ लय प्रधान भी हैं। संगीत में लय तत्व या लय का क्या महत्व है और किस प्रकार की लय पुराने ज़माने में होती थी और आज के ज़माने में जो लय है और कौन सी लय सही है आपके हिसाब से, तो लय के बारे में हम आपकी राय जानना चाहते हैं।
पुराने जो लय थी ना कि जो तुम्हारी सांस है वहाँ तक दूसरी मात्रा पड़ना चाहिए, या तबला डग्गा लिया तो कि उसकी आस जहाँ बंद होती है तो मतलब धिन धिन धा घे तेर किट तू, ये लय थी।
जी। जी। जी।
सब ख्याल की भी लय और हर एक ठेका को भी आप अपनी खुद लय रहती है।
जी।
इधर हिसाब की बात नहीं है।
मसलन? अच्छा, मसलन एक उदाहरण।
हिसाब की बात मतलब जो बहुत विलंबित हो रहा है आजकल, हिसाब में हम नहीं बोलते कि गलती है कुछ, लेकिन हम बोलते कि गिनो एक और दो मात्रे के बीच में चार चार पाँच पाँच छः छः मात्रे का दम, धिन टक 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 धिन, चलो यह अंगुली से गिनो।
जी। जी। जी।
अच्छा, उनको कुछ तकलीफ ही नहीं है, गाने वाले को तकलीफ नहीं, बेचारे अंतरकर को तकलीफ या तबला प्लेयर को तकलीफ, वो उसमें ही पढ़ते कि दूसरा मात्रे का दम हम हमारे में रहते कि नहीं।
जी। जो बजाते हैं उनको। हम्म।
क्या सुनने वालों को तकलीफ नहीं?
हाँ, बस सुनने वाले को ही तकलीफ है।
सुने <laughs> ये भी बात सही है, सुनने वालों को भी तकलीफ।
हाँ,
बिल्कुल सही कहा दलवी जी आपने। जी।
मतलब ये बंदिश रहती नहीं, उसका खंड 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 होना चाहिए, खंड मेल है उसका कोई हिसाब भी नहीं।
जी। हाँ, जो खंड है उनकी भी उनकी भी जी, खंड मेल में।
और उनको ये जो इतनी एक मात्रा है उसका एक जो है सांस है वो इतनी बड़ी है कि उसकी पाव मात्रा भी उसको मुखड़े को
बिल्कुल। जी।
पूरा होती है।
अच्छा।
तिरकिट धी ना, और ना होने के बाद भी आने का सोचो
जी।
तो उनको कुछ भी तकलीफ नहीं है। बारह मात्रे तक उसको कोई तकलीफ नहीं।
तो आपके हिसाब से कौन-सी लय होनी चाहिए?
नहीं नहीं, अच्छा कौन सा बुरा कौन सा, हर एक का हाँ, ये सब बात हमारा कहने का है रिलेटिव है।
फिर भी एक लेकिन फिर भी आप बुज़ुर्ग कलाकार
हाँ, जिसको हम
नहीं, फिर भी
हैं,
बोलेंगे,
आप, आपके गुरुओं ने आपको कौन सी लय बताई?
आप ज्ञानी हैं, गुरु
जिसको हम मीडियम मध्य लय बोलेंगे।
तो मिराशी बुआ जी
मैं तो बोलता हूँ कि तभी हमारे ज़माने में तो बहुत फास्ट लय थी।
मतलब कै कैसी
Then
कैसे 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 नहीं, गा के बताएंगे।
आप दिखा देंगे? एक गा के एक आधी कोई जैसे मिराशी बुआ जी की कौन-सी लय होती थी या वज़ीर बुआ जी की कौन-सी लय होती थी? छोटी-सी एक उदाहरण के तौर पे।
अभी देखिए, एक हमीरा अभी गाया मैंने, बात ठीक है, ज़रा
हाँ ठीक है।
ठीक है।
प्रयत्न करता हूँ मैं कि दो ही रचना है, एक डेफिनेटली एक ताल में है और एक डेफिनेटली Jhumra में है।
जी। जी। जी।
वो कैसे खाली भरी चलती है देखिए
जी। ये पुराने ज़माने में जो लय रखते थे, वो आप दिखा रहे हैं।
पुराने की।
जी।
तो पहले लय बता, धिन धा तिर किट धिन धिन Jhumra धा गे तिर किट तिन ता तिर किट धिन धिन।
जी।
हा आ चमेली फूल चंपा गुलाब गोंदला प्रेमा लनिया हरबा लाबो चोके गरवाडार चमेली फूल
वाह, वाह! वाह, वाह!
चंपा गुलाब गोंदे। हाँ ये देखिए, लावो प्रेमालनिया हरबा लावो शोके गरवाडार चमेली बोले
वाह, वाह!
वाह, वाह!
गुलाब हीरा मोती जान को सेहरा विराजे और सोहे तुम्हारा रे चमेली फूल चम।
वाह, वाह! वाह, वाह!
तो बंदिश में Jhumra दिखता है, कहना नहीं पड़ता है, समझने वाले को भी इसमें रिदम मिलता है,
जी। जी।
गिनना पड़ता नहीं, कुछ नहीं, और अटेंशन में ले है।
मत
अभी देखिए, खास करके बोलता हूँ कि इसमें भी ठीक है चल रहा है हमीर इसीलिए, और है एक ताल की, ये जैसी झुमरे की चीज़। इसके साथ मैं ये बोलना चाहता हूँ कि अभी ये स्टूडेंट को आना चाहिए, ये तो खास झुमरे की बंदिश है,
जी।
लेकिन ये भी होना चाहिए कि किसी को Jhumra नहीं आता है या Tilwada नहीं आता है
जी।
तो उसने क्या करना। तो आजकल के स्टूडेंट को भी क्यों गाने वाले को निभाव भी करना आना चाहिए। यह हमारा ओपिनियन है कि पानी तेरा रंग कैसा जिसमें मिला हो ऐसा। मैं आपको नहीं Tilwada आता, ठीक है, जो कुछ है वो चल गया। तो निभाव की भी, निभाव करना भी आना चाहिए।
जी, मतलब
अभी पहले पुराने ज़माने में भी ऐसे बोल के अरे ताल बदल दिया उसने, ये बंदिश एक ताल की Tilwada में गया है, Tilwada की ठीक है,
आजकल ऐसे कोई बोलता नहीं। जिस ताल में किसी जिसको आती हो उस ताल में गाएँ।
नहीं नहीं वो ठीक है, लेकिन ये भी अच्छे ढंग से जो निभाव करेंगे तो आप बोलेंगे कि तुम्हारा ओपिनियन क्या है, तो हम बोलेंगे जिसको निभाव करने को आता है उसने करना चाहिए। तो जिसको निभाव नहीं करने को आता तो नहीं करो मत, जैसे सिखाए वैसे चले जाओ। कोई बात आप निभाव नहीं कर सकते तो जैसे तालीम जैसे मिला है वैसे वही सही रास्ते से जाओ।
इसका मतलब अगर तिलवाड़े की बंदिश है और Tilwada किसी को आता नहीं है, तो उसने एक ताल में गाए तो कोई हर्ज नहीं है उसमें। ये आप कहना चाहते हैं?
ताल समझना चाहिए। तो हम लोग बोलते हैं कि आजकल लोग ताल गाते हैं या मात्रा गाते हैं, तो ताल नहीं कोई गाते हैं, मात्रा गाते हैं।
जी। इस पे ज़रा आप थोड़ा-सा गौर करेंगे, इस पे और थोड़ा-सा बताएँगे कि ताल गाते हैं वो कैसा और मात्रा गाते हैं वो कैसा?
ताल गाते का मतलब हमने अभी Jhumra जो गाया उसका Jhumra बंदिश में दिखता है, हमारा खंड मेल दिखता है, मात्रे का हिसाब कुछ भी करो चौदह मात्रे का हिसाब दो, आगे पीछे कुछ भी करो, हिसाब मतलब ये सम पर आ गया, ये आ गया नहीं वो ये आया, बस इतना ही फर्क।
जी। जी। जी, जी। मतलब लय के, हाँ, लय के साथ, लय के साथ जी।
लेकिन कैसे आया इसके ऊपर है ना।
जी।
एक आदमी आया ही नहीं, एक आदमी आया और दूसरा आदमी कैसे आया, फर्क है ना। कैसे आया, हाँ हाँ हाँ, वो खाली आया बस, इधर इधर बोझा बीजा लेके गाड़ी मिल गया उसको, बोझा उतर दिया बस।
बोझ उतार दिया।
इसको हम आना नहीं बोलते। सब जिसकी सम अच्छा वो गाना अच्छा। अब सबका अट्टहास काय के लिए है?
सही है।
सम के लिए। जिसकी सम अच्छी नहीं तो वो काय काय गाना, वो हिसाब हो गया बस।
इसको आप वो मात्रा, मात्रा लगाना।
तो खंड मेल कैसे, टाली का क्यों रख दिया? एक पाँच तेरह टाली क्यों रख दिया है? एक चार ग्यारह झुमरे की टाली क्यों रखा है? और बंदिश का भी मीनिंग कम से कम तो बंदिश का मीनिंग भी रहना चाहिए। हम पहले ही बोलते हैं कि क्लासिकल में थोड़ा शब्द गौण रहता है, ये मानते हैं हम, स्वर प्रधान्य गायकी है, ये मानते भी लय खींच गया
स्वर प्रधान है ज़्यादा। जी। जी।
तो मात्रा भरने के लिए आपका वर्ष कितना लंबा हो गया। ये देखिए यशवंत जोशी लिखने का है, तो लिखते वक्त भी आपको कहाँ लिखते यशवंत और जोशी, यह इधर लिखा, चर्चगेट पे श, बॉम्बे सेंट्रल पे वो, लोअर परेल में त, और बोले यशवंत पढ़ो, पढ़ेंगे आप? आप बोलेंगे यशवंत लिखा है, वो मीनिंगलेस हो गया। तो रसिया होने जा बोलेंगे तो रे, हम्म, रे, ए, ए, सी, ए, या, आ, गाने को आता है इसीलिए कितना भी लगाओ, अरे कहाँ गया रसिया वो,
वो रसिया रहेगा ही नहीं।
या रसिया या यहाँ से दादर तक गया,
रसिया जाएगा भी नहीं और आएगा भी नहीं।
हमारा ओपिनियन है।
जी।
तो हिसाब में ठीक है,
हम्म।
तो गाने को आता है मारू भ्याग, इसीलिए किधर भी घुमा दो उसको रसिया को।
इसका मतलब दो अक्षर जो हैं उनका, उनके शब्द।
हाँ, तो मीनिंग इसीलिए आगरा और Gwalior के लिए, इसका मतलब हम Gwalior Agra के हैं इसीलिए नहीं बोलता हूँ,
जी।
लेकिन एक एक परिवर्तन होता है और फिर अपनी जगह पे आता है।
जी।
कोई बरस पहले बहुत खींच गया था लय, अभी लोगों को ही कंटाला आ गया कि कितना सुस्त हो गया हम।
सुनते सुनते लोग सोते भी हैं, इतनी अगर विलंबित लय हो तो।
हाँ, फिर आप अपने जगह, फिर अपने आप जगह पे आ जाएंगे लोग।
जी।
हाँ, इसीलिए ओल्ड is gold बोलते हैं हम, हम ओल्ड है इसीलिए नहीं।
नहीं नहीं, वो बात बिल्कुल पंडित जी आपकी सही है, ओल्ड इज रियली गोल्ड.
हाँ, हम जुना है लेकिन जुनाट नहीं है हम लोग।
रिकॉर्डिंग है।
नहीं पंडित जी, लेकिन आपकी जो अभी बात चल रही है,
हाँ,
जिसको घराने की तालीम अगर घरानों के उस्तादों से मिलती है वो ये सब चीज़ें संभाल लेता है। आजकल वैसी घरानों की तालीम मिलती है क्या?
क्या करना,
घराने रह गए हैं आजकल के ज़माने में। अगर ये जो सब बातें हैं, ये घरानेदार कोई गायक होगा वो अपने शिष्यों को ये पढ़ा देगा, तो वो घराने की तालीम कहाँ है?
और, और पढ़ाने का काम हमारा, एक सही रास्ता बताना ये गुरु का काम है।
आते हुए ज़माने में क्या घराने सचमुच रहेंगे? क्या लगता है?
आपकी क्या राय है घरानों के बारे में और वो रहेंगे कि नहीं आगे चल के?
क्या हम ऐसा किसी का गाना सुन के ये कह सकेंगे कि ये Gwalior का गाना है, ये आगरे का गाना है?
नहीं, आजकल सही बोलूँ तो बहुत थोड़ा थोड़े लोग रह गए घरानेदार। सही बात है कि आजकल घरानेदार लोग कम से, और नेचुरल है कि अभी सुनने वाले को इतना सुनने को मिलता है और सुन के भी असर होएंगे। हमारा शिक्षण जब भी हुआ था ना तो भी इतना दूसरे का सुनने को ही मिला नहीं।
जी।
पूना से बम्बई दस दस साल आए नहीं, और आज सुबह पूना, शाम को बम्बई, शाम को बम्बई, सुबह पूना, वक्त ही बस, तो ऑटोमेटिक सुन सुन के भी असर हो जाता है ना।
जी। मतलब वक्त की रफ्तार इतनी तेज़ हो गई है आजकल। जी।
अच्छा, फिर
और सब थोड़ी बुरा है, अच्छा ही है,
नहीं नहीं, सुन, सुनने को आजकल ज़्यादा मिलता है, तो क्या ऐसा भी हो सकता है?
सही है, बहुत सुनने को मिलता है,
अब कैसेट्स भी बहुत आए हैं, रेडियो पे भी बहुत सुनने को मिलता है, तो क्या कैसेट्स गुरुओं की जगह कैसेट्स ले सकते हैं?
बहुत बहुत बहुत। हाँ, नहीं लेंगे,
वो क्यों? आपको ऐसे क्यों लगता है?
क्यों नहीं कि मतलब पहले सीखना चाहिए, बाद में उसका फायदा जरूर मिलेंगे।
जी।
इसीलिए हम ऐसे बोलते, एक उदाहरण दे तो अच्छा होगा। गीता हम बोलेंगे सांगितली,
गीता कही गई पहले श्री कृष्ण भगवान ने गीता कही गई, कही और बाद में लिखी।
कही गई, मराठी सांगितलं, हाँ, बाद में लिखा ना, क्या लिखने के बाद
व्यास जी ने गीता लिखी बाद में।
अच्छा,
ज्ञानेश्वर ने ज्ञानेश्वरी कह दिया, फिर लिख दिया।
जी। कही और किसी और ने लिखी वो बाद में कि नहीं?
तो इसका मतलब ये होता है कि हमारी परंपरा मौखिक है।
तो पहले, पहले शिक्ष मौखिक है, पहले सिखाया, बाद में फायदा नहीं, ऐसे नहीं बोलते।
संगीत
ये देखिए, पहले तो नोटेशन भी करने को आते थे नहीं, ये भी बात है ना, सब इधर रखने का रट के।
रट के लिए।
हमारा खुद की बात बोलता, बोलता हूँ मैं कि लिखने को देते थे नहीं, नोटेशन की भी जानकारी इतना नहीं था, सच बोलता हूँ, जब भी मैं सीखता था, क्योंकि कहने का सवाल ही नहीं कि भाई साहब बोलो रे है, मालूम नहीं, बस सुन के गाने का। तो एक एक चीज़ बैठने के लिए आठ आठ दिन लगते थे।
रट के। फायदा ऐसा हुआ कि रटने से ये परमानेंट हो गया।
जी।
500, 600, 800 बंदिशें याद है मेरे को।
वाह!
हाँ, लेकिन याद ही है।
आजकल 5-25 बंदिशें भी याद नहीं होती हैं।
हाँ, अभी अभी छोड़ो, कभी उम्र के हिसाब से कभी थोड़ा कंफ्यूजन होना ये, हम्म, लेकिन हमको ये ऐसे चोपड़ी नहीं लगता है।
नहीं, हम देख रहे हैं आपके सामने कोई भी डायरी नहीं है, कोई भी नोटबुक नहीं है, आपको सब याद याददाश्त आपकी इतनी अच्छी है और वो रटने का स- अ, असर है।
हम्म, रटने से, रटने से।
जी।
घोटंती विद्या खोदंती पानी।
जी, बिल्कुल सही है जो आप कह रहे हैं कि रटे बगैर गाना नहीं आता और मौखिक भारतीय संगीत जो है वो मौखिक परंपरा से ही या कोई भी कोई भी संगीत कोई भी।
हमारा शिक्षा ऐसी हुआ। अभी देखिए, अभी एक काल के अनुरूप से हो ही होना ठीक है, कॉम्प्रोमाइज़ ही करना चाहिए। इसका मतलब ऐसे नहीं कि हमको वैसे तालीम मिली, हमको इतना तकलीफ हुआ तो हम भी उसका सूट उगाने का, ऐसा बात नहीं है। आजकल स्टूडेंट को भी टाइम नहीं, गुरु ने भी कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहिए।
लेकिन फिर भी आप कहते हैं और वो सही है बिल्कुल कि गुरु के सामने बैठ के सीखे बगैर गाना आ, नहीं आएगा।
मौखिक गुरु परंपरा को मानने वाले हैं।
कैसेट्स और किताबों से कभी गाना आज तक किसी को आया है ऐसे मुझे नहीं लगता।
नहीं नहीं, और टाइम भी लगता है।
तो आपकी बात
कितना नोटेशन तैयार हो होने दो तुम्हारा, लेकिन नोटेशन पढ़ के ज़रा बिठा दो तो टाइम लगेगा। जब ये सुन के ध्यान में आ जाएगा तो झट से फायदा होता है।
नहीं, और वो नोटेशन पढ़ने के लिए भी गाना आना चाहिए पहले, गाना सीखना चाहिए उसके लिए।
आना चाहिए।
तो गाना सीखने के लिए कोई शॉर्टकट नहीं है, गाना आने के लिए कोई शॉर्टकट नहीं है, गाना सीखना ही चाहिए।
नहीं, हाँ,
और एक मैं सवाल आपको करना चाहती हूँ कि जैसे हमने आपने लय के बारे में बताया, राग और रस इनका संबंध है ऐसे आपको लगता है? इसके बारे में आपके विचार क्या हैं राग और रस के बारे में?
रस के बारे में आप पूछते हैं तो रस एक ही गाने में वो आनंद रस,
तो हमारे यहाँ बोलते हैं वीर रस।
मतलब आनंद रस क्यों कहते हैं कि जो कलाकार वो राग राग के ऊपर जो रस पैदा करेंगे, वो कल्चर करेंगे, वो हो जाता है। इसका एक प्रयोग भी हुआ था, हिज मास्टर वॉइस पे हुआ था कि जो artist लोग हैं
जी।
उनको बुलाया था
जी।
मतलब चित्रकार।
और चित्रकार, और ठीक है भाई दरबारी गाइए आप, और दरबारी गाने के बाद आपको मन में जो कुछ आता है वो पेंट करो। उसने पेंट किया, बाद में दलवी आया, दलवी गाया, उसके बाद पेंट किया, बाद में वो आया, उसके बाद तो रस या कोई सूत्र एक हो तो कुछ एक रूप आना चाहिए नहीं कम से कम।
जी। जी।
तो गाना भी सबका अलग और सब लोगों का पिक्चर भी अलग, पेंटिंग भी अलग, ऐसे क्यों?
और जो पेंटिंग भी अलग।
मतलब कलाकार की जो प्रवृत्ति होगी या या स्वभाव होगा, उस हिसाब से उस राग में भाव पैदा होगा या रस पैदा होगा।
प्रवृत्ति होगी, हाँ। हम्म।
तो ये जो अ, पुराने ज़माने की संकल्पनाएँ जो हैं, वीर रस है, करुण रस है और अ, श्रृंगार रस है, तो ये सब रस जो हैं, ये सिर्फ़ कल्पनाएँ हैं या
है थोड़ा ऐसा ऐसा कुछ, हाँ। और बात ऐसी हम जैसे बोलते कि ये रस लिया तो उनकी बंदिश देखो,
जी, उसका तालमेल कोई नहीं है।
तालमेल कोई नहीं, लेकिन उसका ढंग या अलग चीज, मतलब बंदिश का भावार्थ देखिए और राग का रस देखिए।
अच्छा बुआ,
मुंदरी मोरी का है छिनलई छलवा,
दरबारी की, अडाणा की।
आड़ा ना किया है, ऐसे नहीं, मुझे जो उसका भाव है वो उसमें प्रकट कर होता है। कोई तानबाजी से गाएंगे वो भी अच्छा लगता है, कोई विलंब से गाएंगे वो भी अच्छा लगता है, कोई ताल के गाएंगे वो भी अच्छा लगता है।
मतलब गाने वाले पे
रस एक ही आनंद रस करो, आनंद दो बस।
मतलब गाने वाले पे डिपेंड करता है कौन-सा रस पैदा कर सकता है वो।
हाँ हाँ। और जो दुख है वो ज़्यादा आदमी कलाकार सोच के गाते हैं।
वो कैसे?
जो दुख की बात होती है तो उसमें इन्वॉल्व ज़्यादा होके गाते हैं।
हो सकते हैं।
और ऐसे भी नहीं रस नहीं है, ऐसे भी नहीं, इतना कितना लेने का वो सोचो, हंड्रेड परसेंट नहीं है वो।
रागों के बारे में एक समय चक्र माना जाता है कि राग उसी समय पे गाना चाहिए।
समय चक्र
बेटाइम राग गाया जाए तो क्या होगा, क्योंकि आजकल लोग ऐसे मानने लगे कि वो समय का संकेत मानने की क्या ज़रूरत है,
लगे है कि बस अपना एक संस्कार है तुम्हारे ऊपर, एक सर्टन स्टेज वो ठीक भी है, लेकिन आचरण में आने के लिए कोई तैयार, जो खुद बोलते हैं वो करते नहीं, वो खाली बोलते कि भाई गाओ
वो करते नहीं।
मतलब स साहस करने को कोई तैयार नहीं।
रात को भैरव गाइए, हम उनको बोलते कि आप गाइए भैरव रात को, हुआ नहीं अभी तक, बिल्कुल नहीं है वो बात, ऐसे भी नहीं।
जी।
हम तो वक्त पे गाना ये मानने वाले हैं।
यानी आप समय संकेत मानने
हाँ,
मानने वाले मानने वालों में से
वालों में हैं,
क्यों कि हम नेशनल artist हैं, हम इंटरनेशनल नहीं है।
हैं।
जो कुछ है
मानना चाहिए।
मानना नहीं कि ऐसे होता ही है थोड़ा कि जितना सुबह तुबड़ी गाने के लिए जितना दिल चाहता है वो, इसको आप बोलिए कि संस्कार है, कुछ भी बोलो, ग्रामर में फ़र्क नहीं पड़ेगा।
अ, कमियाँ नहीं रहती।
हमारा विचारधारा कि है उसका कोई संबंध है, मतलब हमारा धारिष्ट भी अभी तक नहीं है कि भाई गाओ रात को, सिखाने में ठीक है और फ़र्क तो पड़ने वाला है, नहीं अगली पीढ़ी तो ज़रूर करेंगे।
सही है या कितनी गलत है। जी, वो इतना मानेंगे नहीं संकेत समय का संकेत इतना मानें मानेंगे नहीं।
हाँ, हम्म, कि वो एक महीना इंटरनेशनल होते, एक महीना नेशनल हो जाते हैं, तो उनको करना ही चाहिए। हम आखा ज़िंदगी तक नेशनल में रहे या
और कर्नाटक शैली के बारे में आपकी क्या राय है? कर्नाटक संगीत के बारे में?
वो राग का बंधन उनको नहीं है, राग की संख्या उसके पास बहुत है।
लेकिन उनके राग का बंधन नहीं है, लेकिन वो ज़्यादा परंपरावादी है, ऐसे आपको लगता मतलब हिंदू हिंदुस्तानी संगीत ज़्यादा मुक्त है, ऐसे मुझे लगता है।
यस, ज़्यादा ट्रेडिशनल है वो, ज़्यादा ऑर्थोडॉक्स है, ऑर्थोडॉक्स भी है, हाँ, ट्रेडिशनल छोड़ते नहीं हैं।
जी, वो ज़्यादा परंपरा सिर्फ ट्रेडिशन उन्होंने समय जी।
जैसे उनका रहन सहन भी देखिए, वो ज़्यादा ट्रेडिशनल है और आप लोग कॉम्प्रोमाइज़ है, हर अपना अपनी कल्पना हर एक की, इसीलिए स्टैंडर्डाइजेशन ऑफ रागाज एक अपना प्रयत्न है, लेकिन मुश्किल है होना,
जी। जी। लेकिन आपको इससे ऐसा नहीं लगता कि ये परंपरावादी ज़्यादा होने के कारण उनकी जो क, उनकी कल्पना का जो लिमिट उनका जो
लिमिटेड है। अपना ये पहले अपना Music कल्पना संगीत है।
जी, की जो इमेजिनेशन
एक राग के बारे में हर एक की कल्पना क्या क्या हो जाएगी, ऐसे नहीं सकते कि आप ये गलत गा रहा है। हमारी कल्पना ये है, जितने व्यक्ति उतने प्रकृति, जितने व्यक्ति उतने अलग अलग विचार।
ऐसा नहीं जी। तो इससे उसके डायमेंशन बढ़ते हैं, ऐसे आपको लगता है?
हाँ,
हिंदुस्तानी संगीत में डायमेंशंस हैं।
ज़्यादा डायमेंशन है। ये कोई भी, ये आखिर शास्त्रीय है ना, और साइंस ये परिवर्तनशील है,
आप जी। जी। जी।
तो होता ही है। पहले ही हुआ, आपको क्या मालूम है? जब तक आपको मालूम है तब तक आप बोल सकते।
जी।
चेंज होता ही है। बोली भाषा में भी चालीस चालीस महीने के ऊपर फर्क हो जाता है, तो फर्क होना भी उचित है।
जी।
सरगम के बारे में आप क्या सोचते हैं पंडित जी? क्योंकि कर्नाटक संगीत में सरगम का बहुत अच्छा इस्तेमाल होता है।
ज़्यादा महत्व है,
अपने नॉर्थ इंडियन में भी सरगम का उपयोग करने वाले बहुत सारे घराने भी है।
ज़्यादा है,
भेंडी बाजार घराना है, जो पटियाला घराना है, सरगम का बहुत अच्छे ढंग से उपयोग करते हैं। फिर आप Gwalior, Agra इन लोगों के में नहीं करते, उसके कोई खास कारण हो सकता है?
नहीं करते लोग। हाँ, कारण तो ऐसी नहीं, आदत नहीं है करने की, क्योंकि बोलने की ज़रूरत नहीं, ऐसे बोलते हैं। स्पेलिंग बोलने की क्या ज़रूरत है, आखिर बोली भाषा ही है। हम बोली भाषा में यशवंत उच्चारण करते, Y S H W N T नहीं बोलते। कभी आट गया तो बोलने का, हर एक बात स्पेलिंग से तो नहीं आप बोलते। लेकिन एक अंग है, एक अंग है, हम क्या बोले कि नोटेशन भी एक अंग है, थोड़ा कुछ करना भी, कितना करने का, ग, ये तो ग है क्या नहीं, ये सब एक वादातीत बात है ये। और कोई बात एग्जैगरेशन होने से अच्छा नहीं। सर्टन स्टेज हर एक अंग अच्छा है, जो अंग है, ताल अंग है, सुर अंग है, नोटेशन अंग है, बोल अंग है, लय अंग है, हिसाब एक साधे तो सब साधे और सब साधे तो सब जाए।
सरगम।
पंडित जी कहते हैं कि रंजयति इति रागः।
हाँ।
राग, गायकी और रंजकता, इसका एक अनन्य संबंध है। तो रंजकता के बारे में आपका क्या ख़्याल है और रंजकता कितनी होनी चाहिए शास्त्रीय संगीत में या होनी चाहिए या नहीं, इसके बारे में आपके विचार क्या हैं?
रंजकता तो होना ही चाहिए, और जिसको परफॉर्मिंग artist बनने का है उसको तो होना ही चाहिए।
जी।
आखिर खुद के लिए गाने का है तो कुछ भी करो, दूसरे के लिए गाना है
जी। जी।
तो इसके ऊपर ध्यान रखना चाहिए,
जी।
आनंद देना चाहिए। मतलब कोई आदमी राग बिल्कुल करेक्ट गाए, शास्त्र शुद्ध गाए, और यहाँ कोई लगता नहीं,
जी। दिल को छूता नहीं।
बस कैसे गाए, शास्त्र शुद्ध गाए, रंजन हुआ नहीं।
जी।
तो थोड़ा हम ऐसा बोलेंगे कि कम है थोड़ा शास्त्र, लेकिन रंजन तो बहुत हो गया, तो हम बोलेंगे कि चलेगा।
जी।
अच्छा, गवैया आदमी जो है उसने दोनों बात संभालना चाहिए।
जी।
हम तो ऐसे फर्क करते हैं गवैया और गायक में।
जी।
गवैये हम इसको बोलते हैं कि जो शास्त्र शुद्ध का पालन करके रंजन करेंगे, धर्म का पालन करके
जी। जी। जी।
रंग करेंगे, धर्म का पालन करके रंग करेंगे, वो गवई। और गायक रंग के लिए धर्म भी छोड़ेगा कभी-कभी,
जी।
लेकिन गवई का मतलब हमारे हिसाब से कि गवैया, इसका मतलब वो नियम तो संभालना ही चाहिए, और ये संभाल के जो रंजन करेगा वो ज़्यादा अच्छा।
नियमों की चौखट में रह के। जी, जी। जी।
और वही परफॉर्मिंग artist होता है, उनके प्रोग्राम होते हैं।
जी, बिल्कुल सही।
जो शास्त्र शुद्ध गाते वो, वो टीचर बनेगा।
जी। तो राग में रंजकता होना शास्त्रीय संगीत में क्योंकि एक ऐसा भी वर्ग है कि शास्त्रीय संगीत में शास्त्र ज़्यादा होना चाहिए, ऐसा एक मानने वालों का एक वर्ग है।
शास्त्रीय संगीत का मतलब हम ऐसे बोलते हैं कि शास्त्रीय है, ये लफ्ज़ भी मेरे को पसंद नहीं, शाश्वत संगीत बोलो।
जी।
शाश्वत कि सारे का पस धसा ये शाश्वत है। पचास साल को ही सारे का पस धसा ही बोलते उसमें फ़र्क नहीं।
हम्म, हम्म।
शाश्वती है। यहाँ सारे गप धसाई बोलते हैं, बनारस में सारे गप धसा कोई भूप बोलते हैं, कलकत्ता में सारे गप धसाई भूप, ये शाश्वत है।
हम्म।
तो शास्त्रीय संगीत बोलने से भी शाश्वत संगीत
यानी मतलब ये सब शाश्वत ही है, सालों से यही शाश्वत रहा है और अलग अलग रंग इतने सालों से हम भरते रहते हैं उसमें।
है, ये चल, चल रहा है, बस बढ़ते रहे, वो शाश्वत है।
और मैं आपको एक सवाल पूछना चाहती हूँ कि आप तो शास्त्रीय संगीत ही आपने सीखा और शास्त्रीय संगीत ही आप गाते आए हैं, सिखाते आए हैं और शास्त्रीय संगीत में ही सेवारत रहे हैं आप।
सेवा किया मैंने, हाँ।
लेकिन आजकल या पुराने ज़माने में 30-40 साल से हम लोग फिल्म संगीत काफ़ी सुनते आए हैं। फिल्म संगीत की शुरुआत 40 साल, उसके पहले मूक पटों का ज़माना था, सिनेमा में संगीत नहीं होता था, बोलना नहीं होता था। लेकिन जब जैसे बोलपट शुरू हुए तो उसमें गाने भी आ गए, तो फिल्म संगीत बहुत ज़्यादा हावी हो गया जनमानस पे। फिल्म संगीत घरों घरों में पहुंच गया और हर एक को फिल्म संगीत अपना नज़दीक का लगने लगा, क्योंकि फिल्म संगीत हर कोई गुनगुना सकता है, फिल्म संगीत में शब्द है इसलिए हर कोई उसका मतलब जान सकता है, जो क्लासिकल संगीत में शब्द नहीं होते।
इसका मतलब वो सुगम संगीत है, सुगम है, सुलभ है, हाँ।
तो जी, तो समझने के लिए आसान है। तो फिल्म संगीत, सुगम संगीत, ठुमरी, ललित संगीत, इसके बारे में आपके क्या ख्याल हैं, क्या विचार हैं?
कोई मतलब ऐसे कोई भी जो संगीत का प्रकार है वो बुरा ही नहीं है, सब अच्छे ही प्रकार है, बस बस
जी, क्योंकि सात सुर तो सभी में है, सभी में सात सुर हैं, सभी में लय है, सभी में ताल है।
जिसको करने को आता है वो संगीत एक ही है।
जी,
हम ऐसे नहीं करते कि भाई वो सुगम संगीत, ये तो हम बोलते कि ज़्यादा कठिन है, फ्रीलांस है, एक लेन में नहीं चलता है।
कि शास्त्रीय संगीत। जी
हम शास्त्रीय संगीतकार होके भी बोलते हैं, ऐसे नहीं कहना चाहिए कि भाई सुगम संगीत वाले खाली प्रेस्टीज इशू का ये होता है इसीलिए वो सुगम संगीत, ऐसे नहीं, वो तो ज़्यादा कठिन है, बौद्धिक है ज़्यादा।
जी जी, नीचा नीचा दिखा। जी,
ये तो अपना एक लेन में चलता है, यहाँ तो दिमाग की बात है और गले की बात है।
नहीं तो पुराने या अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं।
हाँ, तो कोई संगीत जो प्रकार है वो सभी अच्छा है, लेकिन मतलब ऐसे कि ढंग अलग है।
जी, ये बहुत बड़ी बात है। जी
एक बात ऐसे कि एक गला आजकल ठीक है, पेट के लिए हमारे दुकान में सब है ऐसे बोलते हैं, लेकिन एक गला मेरे ख्याल से नहीं, ये सब बाज अलग अलग है, गले का भी बाज अलग है, बुद्धि का भी बाज अलग है।
जी, जी,
जो हमारा क्लासिकल का जो गला हम लगाते हैं वो अलग है, जो लाइट गाएंगे उसको गला लगाएंगे तो नहीं चलेगा।
जी, नहीं चलेगा।
भावगीत का गला अलग है, वो बाज ही अलग है, एक आदमी नहीं कर सकते।
जी, जी,
जो कुछ है अपने को वही संभालना अच्छा है।
हर एक संगीत की अपनी-अपनी ख़ासियत है, जी।
और वहाँ है एक एक बाज करने वाले को संभालते नेशन।
जी।
अभी इधर ऐसे नहीं कि भाई आप भावगीत भी गाओ, नाट्य संगीत भी गाओ, ठुमरी भी गाओ, फलाना भी गाओ, गाना पड़ता है, उसको मालूम है कि हमारा काम नहीं है वो।
जी। जी।
वो दिशा भूल करते हैं लोगों की, खुद को समझना चाहिए। हम भी नहीं के गाते, लेकिन खुद न समझना है कि हम भाई शास्त्रीय संगीतकार हैं, हम सुगम संगीतकार हैं, ओपनली बोलना चाहिए। इसमें कोई बात नहीं है कि जो किया है तुमने वो ही करना ना। अभी वो होता नहीं, इसीलिए पेट के लिए सब करना पड़ता है, वो बात अलग है।
जी। पे दाल-रोटी
लेकिन कोई संगीत प्रकार बुरा तो नहीं है, आप अपनी जगह पे बहुत वो ऊंचा है, ऊंच नीच इसमें कुछ नहीं,
वाह, ये बहुत जी, ये बहुत बड़ी बात आपने कही है क्योंकि कुछ लोग इसको
ऊंच नीच नहीं कोई है। आप अपनी जगह पे सब लोग अपने अपने ऊंचे हैं।
हुँ, हुँ।
हम जो करेंगे वो उन, उनको नहीं आता है, वो करेंगे हम
नहीं कर सकते।
नहीं कर सकते।
अच्छा पंडित जी, आज आपके पास बहुत सारे लोग सीखते हैं, सीखने को आते भी हैं। अगर इसी में कोई एक लड़का अगर आपको कहे या लड़की कहे कि मैं संगीत में करियर बनाना या बनाने चाहता हूँ, चाहती हूँ, तो आपकी सलाह क्या रहेगी उनके लिए?
बात ऐसी है कि उनको करने का है तो करियर तो करना ही चाहिए, इसको शॉर्टकट नहीं है। लेकिन ये करना भी मुश्किल है तो आप अपने सोचना चाहिए। बात ऐसी है, कुछ करके भी उसका फल मिलेगा या नहीं मिलेगा वो अपने हाथ पर नहीं है। तो करने वाले का सैक्रिफाइस की तैयारी चाहिए उसको, सैक्रिफाइस भी होना चाहिए उसको कि जो कुछ हालत हो जाएगी
बिल्कुल सही।
सहन कर दूंगा।
सहन कर दूंगी,
मतलब जो भी तकलीफ़ें आएँगी वो उठाने की शक्ति होनी चाहिए।
बस। हाँ, सैक्रिफाइस की बात है,
जी।
समझ गया?
तो नई पीढ़ी के लिए आप यही संदेशा देंगे कि
तो नहीं नहीं, लेकिन इसको शॉर्टकट नहीं है बिल्कुल। लेकिन सब बात आजकल ऐसी हुई ना, क्या करना, टाइम टाइम की बात हुआ।
नहीं, फिर भी आपके पास ऐसे लोग आते हैं क्या कि जिन्हें करियर करनी है?
आते हैं, हम उनको सिखाते भी है, सच बोलता हूँ, सिखाते बेचारे क्या करेंगे।
नहीं, लेकिन जिनको करियर ही करनी है इसमें ऐसे भी तो विद्यार्थी आपके पास हैं।
हाँ हाँ, इतने स्टूडेंट है लेकिन उसका करियर नहीं है करते, वो आज सुबह नौकरी करते हैं, कहाँ सर्विस करते हैं, इधर सीखते हैं, वो डॉक्टर है, वो वकील है, वो सीए है कोई, लेकिन शौक से सीखते, उसमें से भी कोई अच्छे लोग हैं कि नॉट प्रोफेशन नहीं है लेकिन अच्छे गाते भी है, तो ऐसा भी कहना झूठ है।
मतलब उस पे मेहनत भी करते हैं।
हाँ भी फिर दो बात जम गया करो, हमको नहीं जम गया। और आजकल के देखिए बहुत पढ़े लिखे भी इसमें लोग हैं और काफ़ी अच्छे करते हैं, ऐसे नहीं बोलना चाहिए।
दिखाई देता है।
हम लोग लोगों ने भी उसको मानना चाहिए कि एजुकेटेड है, सर्विस करते और वो भी अच्छे गाते बजाते हैं और मानना चाहिए उसको।
दूसरा एक करियर गाते हैं।
खाली हमारे प्रेस्टीज इशू को धक्का लगने के बाद हम क्या, वो कुछ नहीं, ऐसे नहीं बोलना, ठीक नहीं।
आजकल और एक दिखाई देती है चीज़ पंडित जी, गुरुओं के बारे में भी और विद्यार्थियों के बारे में भी, शिष्यों के बारे में, कि कमर्शियल एटीट्यूड गुरुओं का भी होता है और विद्यार्थियों का भी होता है, उसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
हम्म। गुरु का स्वभाव के ऊपर है। गुरु कमर्शियल हो गया तो वो वाले पैसा देखेंगे बस,
और शिष्यों के, शिष्यों में भी ऐसा कमर्शियल एटीट्यूड दिखाई देता है कि भाई हम तो पैसे दे रहे हैं लेकिन आपने ये नहीं सिखाया, आपने वो, तो ऐसे एटीट्यूड दोनों तरफ से होते हैं।
सब है, सब। ये अलग अलग बात है, दोनों तरफ से होते हैं।
तो उसके लिए एक वाया मीडिया जो हम बोलते हैं कि या सही रास्ता कौन सा है कि कमर्शियल एटीट्यूड होना चाहिए या नहीं होना चाहिए?
ये कठिन है बात, बोलने में कठिन है।
वक्त के साथ साथ तो कुछ ना कुछ कमर्शियल,
गुरु कमर्शियल हो गया तो वो उसको पहचान के स्टूडेंट भी कमर्शियल हो जाते हैं।
मतलब ये लेन, जैसा आप देंगे वैसा आप पाएंगे, जैसा आप बोएंगे वैसा उगेगा, वही हिसाब है।
हाँ हाँ,
वाह, ये बहुत अच्छी बात कही पंडित जी आपने।
वो बोलेंगे, गुरु बोलते कि भाई हर एक सेटिंग को दो सौ रुपया लेंगे हम, तो स्टूडेंट भी कमर्शियल हो जाएगी, हम महीने के अंदर दो दिन ही आ जाएंगे।
जैसे बहुत ज़्यादा भी लेने वाले हैं इससे।
वो बात अलग है, ये गुरु के स्वभाव के ऊपर है। और मतलब आजकल सब कमर्शियल हो गया।
पुराने ज़माने में ये पंडित जी आज आप यहाँ पे आए, स्टूडियो में आए, आपने अपनी विद्या, अपना नॉलेज, अपना अनुभव हम सबके साथ बांटा है और हमारा एक सांगीतिक विश्व बहुत समृद्ध बनाया है। बहुत बहुत शुक्रिया आपसे।
धन्यवाद।